Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम KMC Manipal और केएमसी मैंगलोर के एडमिशन प्रोसेस, प्रीवियस ईयर की cut off, expected cut off, tuition fees, hostel fees और अवेलेबल सीट्स के बारे में जानकारी लेंगे। दोस्तों, केएमसी यानी कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज का नाम तो आपने सुना ही होगा। यह एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है और कर्नाटका में इसकी दो मेडिकल कॉलेज हैं, KMC Manipal और केएमसी मैंगलोर। 2016 से पहले ये कोमेड के के अंडर आती थी, मगर बाद में ये मणिपाल यूनिवर्सिटी के अंडर डीम्ड यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट हो गई। 2020 की एनआईआरएफ रैंकिंग की बात करें तो KMC Manipal नाइन्थ रैंकिंग की और केएमसी मैंगलोर ट्वेंटी फर्स्ट रैंकिंग की मेडिकल कॉलेज हैं। तो सबसे पहले हम KMC Manipal के बारे में जानकारी लेते हैं। ये उन्नीस सौ तिरपन में इस्टेब्लिश हुई पुरानी मेडिकल कॉलेज है जो कर्नाटका के मणिपाल में स्थित है और केएमसी मैंगलोर से इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। इसमें टोटल 250 सीट्स हैं, जिसमें मैनेजमेंट और पेड सीट 213 है और एनआरआई की 37 सीट्स हैं। फीस की बात करें तो 2019 में इसकी ट्यूशन फीस तेरह लाख दस हज़ार रुपये सालाना और हॉस्टल फीस इसकी दस हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ थी। 2018 में ये ग्यारह लाख चौबीस हज़ार पर ईयर फीस थी और हॉस्टल फीस इसकी नौ हज़ार आठ सौ रुपये थी 2018 में। इसके बाद इसकी कट ऑफ की बात करें तो 2019 में इसकी कट ऑफ फर्स्ट राउंड में 540 मार्क्स, सॉरी फाइव, सेकेंड राउंड में 545 मार्क्स और मॉपअप राउंड में 570 मार्क्स रही थी। 2020 की इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो ये 540 के नियर बाई रहने की संभावना है। अभी बात करें हम केएमसी मैंगलोर की तो ये 1955 की इस्टेब्लिश्ड पुरानी मेडिकल कॉलेज है, कर्नाटका के मैंगलोर में स्थित है। इसमें टोटल 250 सीट्स हैं, जिसमें 212 सीट मैनेजमेंट और पेड कोटा की हैं। इसके अलावा 38 सीट एनआरआई सीट्स हैं। इसमें फीस की बात करें तो इसकी ट्यूशन फीस 2019 में तेरह लाख दस हज़ार रुपये जो KMC Manipal के बराबर ही थी। KMC Manipal के बराबर ही इसकी 2018 में फीस थी। इसकी हॉस्टल फीस 2019 में बारह हज़ार चार सौ पचास रुपये पर मंथ थी। इसकी कट ऑफ की बात करें तो 2019 में फर्स्ट राउंड की कट ऑफ 535 मार्क्स रही थी, सेकंड राउंड की कट ऑफ 534 मार्क्स रही थी और मॉपअप राउंड की कट ऑफ 563 मार्क्स रही थी। 2020 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो ये 530 से 535 मार्क्स तक रह सकती है। अब KMC Manipal और केएमसी मैंगलोर में एडमिशन कैसे लें, तो इसमें एडमिशन नीट स्कोर पर होता है। नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्टर करना है और रजिस्ट्रेशन के टाइम पर डीम्ड यूनिवर्सिटी के चेक बॉक्स पर आपको सेलेक्ट करना है और चॉइस फिल में KMC Manipal आपने पहले चॉइस फिल करनी है, उसके बाद केएमसी मैंगलोर की चॉइस फिल करनी है। यहाँ पर ध्यान रहे कि आपको पहले KMC Manipal ही सेलेक्ट करना है, उसके बाद KMC Manipal मैंगलोर सेलेक्ट करें। एमसीसी द्वारा फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड की काउंसलिंग करवाकर इसमें एडमिशन दिया जाता है। तो दोस्तों KMC Manipal और मैंगलोर दोनों मेडिकल कॉलेज के एजुकेशन बहुत अच्छा है। इंफ्रास्ट्रक्चर फैकल्टी भी बहुत अच्छी होने के कारण इसकी फीस काफ़ी ज़्यादा होते हुए भी इसकी डिमांड काफ़ी है, कट ऑफ भी काफ़ी ज़्यादा रहती है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की बात करें तो सीएमसी वेलूर, सीएमसी लुधियाना और सेंट जॉन मेडिकल कॉलेज बेंगलोर के बाद इसी का नंबर आता है। तो दोस्तों इसकी फीस इतनी ज़्यादा है कि इसमें पैसे वाले स्टूडेंट ही एडमिशन ले सकते हैं। हाँ, इतना ज़रूर है कि कोई एजुकेशनल या फिर एजुकेशन लोन से एमबीबीएस करना चाहे तो इस मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए फीस व अदर एक्सपेंस का 90% लोन आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों ये काफ़ी सारे स्टूडेंट की डिमांड थी, इस कारण मैंने इन दोनों कॉलेज पर ये वीडियो अपलोड किया है। आपको काउंसलिंग के समय हम बाकी गाइडेंस दे देंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे आपसे फिर नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।